पाकिस्तान में इस वक्त बड़ा उथल पुथल हुआ है। पाकिस्तानी सेना ने घोषणा की है कि 9 मई को इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद हुए हिंसक विरोध प्रदर्शन के दौरान सैन्य प्रतिष्ठानों की सुरक्षा करने में विफल रहने पर एक लेफ्टिनेंट जनरल सहित तीन अधिकारियों और दूसरे तीन मेजर जनरल और सात ब्रिगेडियरों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। इमरान खान की पार्टी पीटीआई के कार्यकर्ताओं पर Lahore corps commander house, Mianwali airbase और फैसलाबाद में आईएसआई भवन सहित 20 से अधिक सैन्य प्रतिष्ठानों और सरकारी भवन में तोड़फोड़ का आरोप है। रावलपिंडी में सेना मुख्यालय जीएचक्यू पर भी पहली बार भीड़ ने हमला किया था। सेना प्रवक्ता मेजर जनरल अरशद शरीफ ने कहा है कि सेना ने पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ समर्थकों के विरोध प्रदर्शन की दो बार जांच की और इसके बाद यह कार्रवाई की है। उनका कहना है कि एक सोची समझी जवाबदेही प्रक्रिया के बाद अदालत में पूछताछ के अनुरोधों को ध्यान में रखते हुए उन लोगों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई शुरू की गई जो गैरिसन, सैन्य प्रतिष्ठानों, जिन्ना हाउस और जनरल मुख्यालय की सुरक्षा और सम्मान को बरकरार रखने में विफल रहे। उन्होंने कहा कि एक लेफ्टिनेंट जनरल समेत तीन अधिकारियों को हटा दिया गया है। तीन मेजर जनरलों और सात ब्रिगेडियर समेत अन्य अधिकारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई पूरी कर ली गई है। उन्होंने कहा है कि जांच मेजर जनरल स्तर के अधिकारियों द्वारा की गई। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यह जानकारी देते हुए कहा गया है कि 9 मई की हिंसा में शामिल सभी लोगों को संविधान और कानून के तहत दंडित किया जाएगा। पाकिस्तानी सेना का कहना है कि 9 मई की घटना बेहद निराशाजनक, निंदनीय और देश के इतिहास में काला अध्याय है। अधिकारियों का कहना है कि 9 मई की घटना ने साबित कर दिया कि जो काम दुश्मन छिहत्तर वर्षों में नहीं कर सका, वो उपद्रवियों के एक समूह ने और उनके मददगारों ने कर दिखाया। इस घटना को लेकर पाकिस्तान के खिलाफ एक इसे बड़ी साजिश बताया गया है। 9 मई की हिंसा पर सरकार और सेना की ओर से कड़ी प्रतिक्रिया हुई और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने का वादा किया गया था, जिसमें इसमें शामिल लोगों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। लेकिन लगातार पाकिस्तान के जो पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान, जिनकी पार्टी पर यह हिंसा का आरोप है, वो लगातार इससे अपने हाथ होने का इनकार करते हैं। वो बार-बार कहते हैं कि ये सत्ता दल की ही सोची समझी साजिश है और इसके खिलाफ उनके पास पुख्ता सबूत है। लेकिन इन सब के बीच पाकिस्तान की सेना ने अपने अधिकारियों पर कार्रवाई की है, जिन लोगों ने सैन्य प्रतिष्ठान की सुरक्षा करने में विफलता दिखाई थी।
हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में देना मत।